आशीष बताएं कोई बाहर
बाहर तो कोई भी नहीं सर, बिल्कुल कोई भी stock नहीं है।
नहीं, तैयार ही नहीं आने को, खींचो
सबसे लीस्ट पोजीशन भी सेल की है, लेकिन तिरासी परसेंट है, तो बैन से बाहर नहीं आएगा। लेकिन सर एक stock
ना, ऊपर नीचे हो रहा है मार्केट तो भी पोजीशन घटनी नहीं, कोई छोड़ने को तैयार नहीं है, पकड़ के रखें, लाओ अंदर लाओ फिर।
घट नहीं रही, कोई भी stock में नहीं है सर। हम्म। और एक अंदर जो आ रहा है सर उसकी पोजीशन सुन के आपको अच्छा लगेगा सर। इंडस टावर है दो सौ चौबीस परसेंट है मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट, और मैं दो तीन जगह चेक करके आया हूँ
नहीं, आप सही कहते हैं, आपने गलत, आपकी चेकिंग कभी गलत नहीं होती। जैसे आपको पता, आपने बिल्कुल सही चेक किया कि रोहित शर्मा ही captain, you are perfect same. लेकिन, लेकिन आज बात जो सुबह मैं कह रहा था आपको, पहले सुबह डर क्या था?
क्या?
तो डर यही था कि जो भी ब्लॉक डील हो रही है उस ब्लॉक डील में हेज फंड्स लेंगे, हाई फ्रिक्वेंसी ट्रेडर्स खरीदेंगे, कैश में ले लो, दो दिन पहले, तीन दिन पहले, एक दिन पहले आप फ्यूचर्स में बेच दो, तो फिर आपका ट्रेड बन गया, तो धीरे धीरे आप डिलीवरी उतार देंगे, करेक्ट।
या करेक्ट, यस, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली,
तो वो वजह से दो सौ बाईस परसेंट है। ऐसा नहीं कि अचानक से अठारह परसेंट हिस्सेदारी वोडाफोन ने भेजा, सबका प्यार जाग गया, वायदा करना मेरे को भी दे दो, मेरे को भी दे दो, ऐसा कुछ नहीं है। ये सारी हेज पोजीशन ऐसा है।
हेज पोजीशंस
तो एनीवे, तो ये है, तो इंडस टावर तो आ ही जाएगा। और
सर। इसके अलावा चंबल फर्टिलाइजर है
आ, बड़े दिनों बाद चंबल आओ।
और वो भी पोजीशन है एक सौ तेरह परसेंट है। और एक और सर फेवरेट stock है एच ए एल, जहाँ पर सौ परसेंट है मार्केट वाइड, और कल भी करीब इक्यानवे परसेंट थी। तो सात तो stock ऑलरेडी आपके पास बैन में, तीन नई एंट्री करने जा रहे हैं, इंडस टावर, चंबल फर्टिलाइजर और एच ए एल। तो अब आपके पास पूरे दस stock होंगे बैन में।
दस स्टॉक्स होने वाले बैन में। I think H L, uh, ban list का तो फेवरेट नहीं है, बैन लिस्ट में आता है
एच एल
बहुत कम,
बहुत
कम आता था, एच एल
कम आता है, बहुत कम।
कम आता है ना। हाँ, इंडस टावर आया, चंबल तो खैर फेवरेट है।
नहीं, इंडस टावर तो पहले भी आता था, चंबल भी आता है, हाँ, बलरामपुर है ही है ऑलरेडी, सेल है ही है, और क्या है, हिंदुस्तान कॉपर फेवरेट है ही है, जी एम आर तो बाहर आ गया था, इंडिया सीमेंट भी फेवरेट है, सन टीवी भी रहता ही है, ठीक है, जो है वो बढ़िया है।
हाँ।